नमस्कार साथियों, आज हम पटवों की हवेली पर चर्चा करने जा रहे हैं। तो आइए पटवों की हवेली के बारे में जानते हैं। और सबसे पहले तो पटवों की हवेली का हम चित्र देखते हैं। ये पटवों की हवेली है और पटवों की हवेली का नाम आते ही जैसलमेर का नाम आता है। हमारे राजस्थान में हवेलियों की नगरी जैसलमेर को कहते हैं और जो अपने राजस्थान में हजार हवेलियों की नगरी है वो बीकानेर को कहा जाता है। और हवेली स्थापत्य कला का विकास 18वीं शताब्दी में हमारे राजस्थान में माना जाता है। हवेली का मतलब एक बंद जगह से होता है, अतः हवेली एक बंद जगह से संबंधित होती है। इसका शाब्दिक अर्थ ही, हवेली का शाब्दिक अर्थ ही बंद जगह से होता है। अपने राजस्थान में सेठ, साहूकारों, जागीरदारों, जमींदारों ने हमारे राजस्थान में हवेलियां स्थापत्य कला को विकसित किया, यानी हवेलियों का निर्माण करवाया। राजा महाराजा तो किले और महल बनवाया करते थे, जागीरदार, सेठ, साहूकार ये बनवाया करते थे, हवेलियां बनवाया करते थे। और एक हवेली के कई सारे पार्ट होते थे। एक हवेली कितने चौक की हवेली है या कितने बरामदे की हवेली है, पोड़ हवेली में हुआ करते थे, कमरे कितने कमरों की हवेली है। उसके अतिरिक्त अगर हवेली स्थापत्य कला की बात करें तो उसमें चबूतरे भी देखे जाते थे कि कितने चबूतरों की जालियां, झरोके, ये सब हवेली से संबंधित भाग होते थे। तो हमारे राजस्थान में एक हवेली है, जैसा आप देख रहे हैं, इस हवेली का नाम पटवों की हवेली है। तो पटवों की हवेली अपने राजस्थान में कहाँ पर है? ये पटवों की जो हवेली है ये अपने राजस्थान में जैसलमेर में। तो कहाँ पर है ये? जैसलमेर में। पटवों की हवेली राजस्थान में जैसलमेर में, जैसलमेर में। इस हवेली का जो निर्माण है वो करवाया था 18वीं शताब्दी में एक व्यापारी थे जिनका नाम गुमान चंद बाफना या पटवा था। तो ये हवेली कब बनी थी? 18वीं शताब्दी में, 18वीं शताब्दी में। और इसका निर्माण किसने करवाया था? गुमान चंद बाफना या पटवा के द्वारा। गुमान चंद बाफना या पटवा एक व्यापारी थे जिन्होंने अपने पांच पुत्रों के लिए ये पांच हवेलियां बनवाई थी, जो पांच मंजिला हवेली हैं। अतः पांच हवेलियां निर्मित करवाई गई थी। इन पांच हवेलियों के समूह को पटवों की हवेली कहा जाता है। तो इन्होंने पांच हवेलियां, पांच हवेलियां पांच पुत्रों के लिए और पांच मंजिला हवेली।
ये पांच मंजिला हवेली है पटवों की हवेली। और इसमें झरोखों की संख्या कितनी है? इसमें झरोखों की संख्या है वो छियासठ झरोखे हैं। तो झरोखों की संख्या कितनी है? छियासठ झरोखे हैं। इस हवेली को एक नाम से और जाना जाता है और इसे ब्रॉकेट मर्चेंट की हवेली भी कहते हैं। अतः ब्रॉकेट मर्चेंट की हवेली पटवों की हवेली का दूसरा नाम है। इसका एक नाम और है ब्रॉकेट मर्चेंट की हवेली, ब्रॉकेट मर्चेंट की हवेली, ये इस हवेली का एक नाम और है। ये जो पटवों की हवेली है ये क्यों फेमस है? पत्थर की बारीक कटाई, जालियों के लिए, झरोखों के लिए, नक्काशी के लिए ये हवेली काफी फेमस मानी जाती है। तो क्यों फेमस है? पत्थर की बारीक कटाई, बारीक कटाई, जालियों, जालियों, झरोखों, झरोखों व नक्काशी के लिए, व नक्काशी हेतु। अतः पत्थर की बारीक कटाई, जालियां, झरोखे, नक्काशी इस हवेली के काफी फेमस हैं, इसी के लिए जानी जाती है। ये किस स्थापत्य कला में बनी हुई है? ये हिंदू, मुगल, सिंध व यहूदी स्थापत्य कला का मिश्रण है। तो किस स्थापत्य कला में बनी हुई है? हिंदू, मुगल, सिंध व यहूदी, व सिंध व यहूदी, यहूदी स्थापत्य कला का मिश्रण है। स्थापत्य कला का, स्थापत्य कला का मिश्रण है।
इस हवेली की अगर बात करें तो हमारे राजस्थान में बहुत सारी हवेलियां हैं और सबसे ज्यादा हवेलियां शेखावाटी क्षेत्र में हैं। हवेलियों की नगरी जैसलमेर, हजार हवेलियों की नगरी बीकानेर और सर्वाधिक हवेलियां हैं वो शेखावाटी क्षेत्र में है। तो ये ये जो हवेली है हमारी पटवों की हवेली, ये जैसलमेर की सबसे प्रसिद्ध हवेली है। ये जैसलमेर की सबसे बड़ी हवेली भी मानी जाती है। जैसलमेर की सबसे प्रसिद्ध हवेली, जैसलमेर की सबसे प्रसिद्ध हवेली और जैसलमेर की जैसलमेर की सबसे बड़ी हवेली, सबसे बड़ी हवेली भी। जैसलमेर में और भी कई हवेलियां हैं, जैसे सालिम सिंह की हवेली है, जैसे नथमल जी की हवेली है, लेकिन जैसलमेर की सबसे बड़ी और सबसे प्रसिद्ध हवेली किसको माना जाता है? वह हवेली मानी जाती है हमारी पटवों की हवेली जो जैसलमेर में है। तो हमने देखा कि इस पटवों की हवेली पर क्या-क्या सवाल बनते हैं कि ये जो पटवों की हवेली है ये जैसलमेर में है। 18वीं शताब्दी में गुमानचंद बाफना या पटवा ने बनवाई थी। अपने पांच पुत्रों के लिए पांच हवेलियां बनवाई थी, जो पांच मंजिला हवेली है, जो जिसमें झरोखों की संख्या छियासठ है। ये ब्रोकेड मर्चेंट की हवेली के नाम से भी जानी जाती है। पत्थर की बारीक कटाई, जालियों, झरोखों व नक्काशी के लिए ये प्रसिद्ध मानी जाती है। ये हिंदू, मुगल, सिंध, यहूदी स्थापत्य कला का मिश्रण मानी जाती है। यह जैसलमेर की सबसे प्रसिद्ध हवेली है और जैसलमेर की यह सबसे बड़ी हवेली है। तो आज आपने एक हवेली के बारे में जाना जिसका नाम था पटवों की हवेली। अगर आप और अधिक बेहतर जानकारी जानना चाहते हैं तो हमारी राजस्थान कला संस्कृति की एक पुस्तक मार्केट में उपलब्ध है। ये चौहान पब्लिकेशन द्वारा प्रकाशित है और मेरे द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। काफी जबरदस्त संकलन है और प्रत्येक टॉपिक के बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो अभ्यास करने के लिए है। तो मार्केट में ये पुस्तक सभी बुक स्टॉल्स पे उपलब्ध है, आप इस पुस्तक को देख सकते हैं। अगर आप घर बैठे हुए इस पुस्तक को मंगवाना चाहते हैं तो घर बैठे इन नंबरों पर कॉल करके आप इस पुस्तक को घर बैठे भी प्राप्त कर सकते हैं। अगर और अधिक आपको हमारे कोर्सेज वगैरह अगर ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो एक Dron App हमारा है जो विद्यार्थी हित में क्रांति की ओर अग्रसर है। उस Dron App में बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज बहुत ही अच्छे शिक्षकों के माध्यम से हमने बनाए हैं, तो आप उसके माध्यम से भी इन कोर्सेज को देख सकते हैं और अधिक बेहतर अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो देरी किस बात की, Dron App को डाउनलोड कीजिए और पढ़ने का मजा लीजिए। तो आज के लिए इतना ही। मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।